नमस्कार साथियों, Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज का सेशन रहेगा साथियों India Current Affairs के वीकली रिवीजन का। इस सेशन में साथियों 14 जनवरी से 20 जनवरी तक जितने ही महत्वपूर्ण प्रश्न बने हैं India Current Affairs के, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सेशन आपको पसंद आए तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक व सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी इसे जरूर शेयर कीजिएगा। तो साथियों शुरुआत करते हैं सेशन की। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि इंडियन ऑफ द ईयर 2023 का पुरस्कार उत्कृष्ट उपलब्धि के लिए किसे दिया गया है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है साथियों, आपसे पूछा जा सकता है। आपसे पूछा है कि इंडियन ऑफ द ईयर 2023 का पुरस्कार उत्कृष्ट उपलब्धि के लिए किसे दिया गया, तो आंसर रहेगा साथियों इसरो को प्रदान किया गया है। किसे प्रदान किया गया है? इसरो को साथियों यह पुरस्कार है जो प्रदान किया गया है। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने यह पुरस्कार प्रदान किया। अब साथियों आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि यह पुरस्कार किसने प्रदान किया, तो केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने यह पुरस्कार प्रदान किया। इसरो के अध्यक्ष सोमनाथन और चंद्रयान थ्री के निर्देशक पी विर्थुवेल ने प्राप्त किया। ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है, यानी इसरो के अध्यक्ष सोमनाथ जी और चंद्रयान थ्री के जो निर्देशक थे साथियों पी विर्थुवेल ने प्राप्त किया। और इसके अंदर साथियों जो ये इंडियन ऑफ द ईयर पुरस्कार दिए जाते हैं, इसके अंदर एक श्रेणी और है जल योद्धा वाली श्रेणी, जलवा माफ कीजिए जलवायु योद्धा की श्रेणी है। उसके अंदर साथियों ये पुरस्कार दिया गया था आर अरुण कृष्णमूर्ति और शालू रमदा, इनको दिया गया था। यानी जलवायु योद्धा की जो श्रेणी थी उसके अंदर साथियों ये पुरस्कार दिया गया था अरुण कृष्णमूर्ति और शालू रमदा थिमक्का को दिया गया था। ये भी याद रखना है। उत्कृष्ट उपलब्धि के लिए इसरो को दिया गया है और जलवायु योद्धा की श्रेणी में इनको दिया गया है। ये अपने को याद रखना है, इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में डीआरडीओ ने न्यू जनरेशन आकाश मिसाइल का सफल परीक्षण कहां किया। ये भी इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछा है कि डीआरडीओ के द्वारा न्यू जनरेशन आकाश मिसाइल का सफल परीक्षण कहां किया गया? चांदीपुर ओडिशा में किया गया। इंपॉर्टेंट लगा लेना साथियों, कहां पर किया गया? चांदीपुर ओडिशा के अंदर इसका सफल परीक्षण है जो किया गया। यह मिसाइल एक मध्यम दूरी व सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है। यानी साथियों यह मिसाइल है जो एक मध्यम दूरी की है, वह सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है। ये अपने को याद रखना है साथियों। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि नौवें शीतकालीन खेलों का शुभंकर कौन बना है, तो आंसर रहेगा बिन बिन और नीनी को साथियों बनाया गया है। नौवें शीतकालीन खेलों का शुभंकर किसे बनाया गया है, तो बिन बिन और नीनी को बनाया गया है। इसका स्लोगन है dream of winter love among Asia, यानी इसका स्लोगन भी अपने को याद रखना है। पूछा जाए तो क्या रहेगा? Dream of winter law among Asia, और इसका आधिकारिक प्रतीक ब्रेक थ्रू है और इनका आयोजन चीन के अंदर साथियों किया जाएगा। शुभंकर पूछ सकता है, वो रहेगा साथियों अपने बिन बिन और नीनी, ये अपने को याद है जो रखना है। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि centre for research all energy and clean air की रिपोर्ट के अनुसार 2023 में देश का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा बना है? ये भी इंपॉर्टेंट रहने वाला क्वेश्चन है। साथियों, इस सेशन के अंदर मैं जितने ही महत्वपूर्ण प्रश्न शेयर करूंगा उनसे साथियों आपको ये भी पता चल जाएगा कि यही क्वेश्चन साथियों आपको आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में देखने को मिलेंगे। तो इस सेशन को पूरा देखिएगा और पूरे सप्ताह का रिवीजन साथियों एक ही सेशन के अंदर आपका हो जाएगा। आपसे पूछा गया है कि centre for research all energy and clean air की रिपोर्ट के अनुसार 2023 में देश का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा बना है? तो बर्नीहाट मेघालय। कहाँ का है? मेघालय का कौन सा शहर है? बर्नीहाट है जो है। और दूसरे स्थान पर साथियों बेगूसराय बिहार को मिला है। दूसरा स्थान किसको मिला है? बेगूसराय बिहार का है, उसको मिला है। ये अपने को याद रखना है, बर्नीहाट मेघालय वाला आपसे पूछा जा सकता है साथियों। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि भारतीय नौसेना अभ्यास मिलन 2024 का आयोजन कहां पर करेगी? भारतीय नौसेना अभ्यास मिलन 2024 का आयोजन कहां पर करेगी? तो आंसर रहेगा विशाखापट्टनम में करेगी। ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है। कहां पर करेगी? तो आपका आंसर होना चाहिए विशाखापट्टनम में करेगी। अब आप कहोगे साथियों कब से कब है? तो उन्नीस से लेकर साथियों उन्नीस से लेकर 27 फरवरी तक इसका आयोजन किया जाएगा। उन्नीस से लेकर 27 फरवरी तक इसका आयोजन किया जाएगा। और ये साथियों कौन सा संस्करण होगा? तो ये इसका बारहवां संस्करण रहने वाला है। कौन सा संस्करण रहने वाला है? बारहवां संस्करण इसका रहने वाला है। ये अपने को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि भूटान के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? भूटान के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो आंसर रहेगा सेरिंग टोबेंगे। सेरिंग टोबेंगे साथियों है जो भूटान के नए प्रधानमंत्री बने हैं। ये साथियों दूसरी बार प्रधानमंत्री बने हैं। इससे पहले साथियों ये 2013 से लेकर 2018 तक प्रधानमंत्री रह चुके हैं। 2013 से लेकर 2018 तक साथियों ये प्रधानमंत्री रह चुके हैं। अब ये जो इनका कार्यकाल होगा ये दूसरा कार्यकाल होगा और इनकी जो पार्टी है वो पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी है। पीपल्स डेमोक्रेटिक इनकी पार्टी रहने वाली है। ये इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि एप्पल को पछाड़कर दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी है जो कौन सी बन गई है? आपसे पूछा है कि एप्पल को पछाड़कर दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी कौन सी बनी है, तो आंसर रहेगा माइक्रोसॉफ्ट बनी है। ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है। एप्पल को पछाड़कर दूसरी सबसे मूल्यवान कंपनी कौन सी बन गई है, तो माइक्रोसॉफ्ट बन गई है। माइक्रोसॉफ्ट की मार्केट वैल्यू कितनी है? दो पॉइंट सतासी ट्रिलियन, दो पॉइंट सतासी ट्रिलियन साथियों डॉलर इसकी वैल्यू हो गई है। और आप माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना 4 अप्रैल 1975 को की गई थी, ये भी थोड़ा याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में 150 विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज कौन बने हैं? तो आंसर रहेगा टिम साउदी न्यूजीलैंड के। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में 150 विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज कौन बने हैं? तो आंसर रहेगा साथियों टिम साउदी बने हैं। ये न्यूजीलैंड के हैं। इन्होंने साथियों किसके खिलाफ? तो पाकिस्तान के खिलाफ ये कारनामा किया था। हाल ही में जो सीरीज इन दोनों के देशों के बीच चल रही थी जिसमें। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि जलवायु शिखर सम्मेलन 2024 आयोजित किया गया, तो आंसर रहेगा साथियों मुंबई में इसका आयोजन किया गया। जलवायु शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित किया गया? तो साथियों आंसर हो जाएगा मुंबई में इसका आयोजन किया गया था। कहाँ पर है? मुंबई में साथियों इसका आयोजन किया गया था। 12 जनवरी को मुंबई में इसका आयोजन किया गया था। Decoding the green transition for India इसकी थीम है जो रही थी। आपसे पूछेगा कहाँ आयोजन किया गया, तो आंसर रहेगा मुंबई के अंदर साथियों इसका आयोजन किया गया था। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि चीनी उद्योग में सर्वश्रेष्ठ पर्यावरण अधिकारी का पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम महिला कौन बनी है? आपसे पूछा है कि चीनी उद्योग के अंदर सर्वश्रेष्ठ पर्यावरण अधिकारी का पुरस्कार जीतने वाली प्रथम महिला कौन बनी है, तो आंसर रहेगा दीपा भंडारे बनी है। कौन बनी है साथियों? दीपा भंडारे बनी है। ये इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है। दीपा भंडारे जिन्होंने वस्त्र दादा शुगर इंस्टीट्यूट के अध्यक्ष शरद पवार के द्वारा साथियों इन्हें ये प्रदान किया गया, यानी शरद पवार के द्वारा साथियों इनको यह पुरस्कार प्रदान किया गया। पर्यावरण अधिकारी पुरस्कार जीता है। चीनी उद्योग के लंबे इतिहास में यह पुरस्कार जीतने वाली एकमात्र महिला बन गई है, यानी एकमात्र महिला है जिनको साथियों चीनी उद्योग के अंदर सर्वश्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ पर्यावरण अधिकारी का पुरस्कार मिला है। ये अपने को याद रखना है। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप 2024 में महिलाओं की 25 मीटर कैटेगरी के अंदर रिदम सांगवान ने कौन सा पदक जीता? साथियों तो आंसर रहेगा कांस्य पदक जीता है रिदम सांगवान ने। इसी के साथ इन्होंने साथियों पेरिस 2024 के लिए भारत को सोलहवां कोटा भी दिला दिया है। और रिदम, रिदम सांगवान का संबंध साथियों हरियाणा से है, ये अपने को याद रखना है।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि किस राज्य में युवा निधि योजना शुरू की गई है? ये इंपॉर्टेंट है, रहने वाला है। किस राज्य के अंदर युवा निधि योजना शुरू की गई है? तो आंसर रहेगा साथियों, कर्नाटक के अंदर युवा निधि योजना शुरू की गई है। कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने इसकी शुरुआत की है। जो विद्यार्थी ग्रेजुएशन कर चुके हैं, इनको साथियों मासिक तीन हजार रुपये व डिप्लोमा धारियों को पंद्रह सौ रुपये दिए जाएंगे। यानी साथियों जिन्होंने ग्रेजुएशन कर रखी है इनको पंद्रह सौ रुपये दिए जाएंगे और इसके अलावा साथियों जो डिप्लोमा धारी है इनको पंद्रह सौ रुपये दिए जाएंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि मलेशिया ओपन के मेंस डबल्स में भारत के सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी ने कौन सा पदक जीता है? आपसे पूछा है कि मलेशिया ओपन के मेंस डबल में भारत के सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी ने कौन सा पदक जीता है? तो आंसर रहेगा साथियों रजत पदक इन्होंने जीता है। फाइनल मुकाबले में चीन के लियांग वेई केंग और वान चेन की जोड़ी से फाइनल में इन्हें हार का सामना करना पड़ा था और इन्होंने कौन सा पदक जीता है? रजत पदक जीता है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में आरबीआई के किस डिप्टी गवर्नर का कार्यकाल एक साल तक बढ़ा दिया गया? तो आंसर रहेगा साथियों माइकल देवव्रत पात्रा का। ये इंपॉर्टेंट है, रहने वाला है। आरबीआई के किस डिप्टी गवर्नर का कार्यकाल एक साल तक बढ़ा दिया गया? तो आंसर रहेगा माइकल देवव्रत पात्रा का बढ़ा दिया गया है। आगे बढ़ेंगे साथियों, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में दीव में हुए प्रथम बीच गेम्स में कौन सा राज्य ओवरऑल चैंपियन बना? आपसे पूछा है कि हाल ही में दीव में हुए प्रथम बीच गेम्स में कौन चैंपियन बना? तो साथियों मध्य प्रदेश इसके अंदर ओवरऑल चैंपियन बना था। मध्य प्रदेश है जो ओवरऑल साथियों इसके अंदर चैंपियन बना था। महाराष्ट्र को हराकर मध्य प्रदेश चैंपियन बना था। इनका आयोजन साथियों आपसे पूछे कब किया गया था बीच गेम्स का? तो 4 से 11 जनवरी तक इनका आयोजन किया गया था। इन खेलों के आयोजन किया गया था जिसमें राज मध्य प्रदेश, माफ कीजिए साथियों, जिसके अंदर मध्य प्रदेश ने 7 स्वर्ण सहित साथियों कुल 18 पदक जीते। वहीं महाराष्ट्र ने 3 स्वर्ण सहित कुल 14 पदक है जो जीते थे। ये अपने को याद रखना है साथियों। आगे बढ़ेंगे साथियों, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि किस राज्य सरकार ने अपना विद्यालय कार्यक्रम शुरू किया है? तो आंसर रहेगा हिमाचल प्रदेश ने। ये इंपॉर्टेंट है रहने वाला है कि किस राज्य सरकार ने अपना विद्यालय कार्यक्रम शुरू किया है? तो आंसर रहेगा साथियों हिमाचल प्रदेश के द्वारा इसकी शुरुआत की गई है। सुखविंदर सिंह सरकार ने इस कार्यक्रम की शुरुआत विद्यालयों के विकास में सामूहिक योगदान के लिए की है। यानी साथियों जो भामाशाह है वह दानदाता है, उनको भी साथियों इसके लिए आमंत्रित किया जाएगा कि आप जो विद्यालय है उनके विकास में आगे आइए। और आपको ही पता है शिक्षा सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसलिए साथियों हिमाचल प्रदेश की सरकार के द्वारा यह पहल है जो शुरू की गई है। ये अपने को याद रखना है साथियों।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि ऑपरेशन अमृत किस राज्य में शुरू हुआ है? तो आंसर रहेगा साथियों ऑपरेशन अमृत केरल के अंदर इसकी शुरुआत हुई है। कहां पर है? केरल के अंदर साथियों इसकी शुरुआत हुई है। ये इंपॉर्टेंट है, रहने वाला है, आपसे पूछा जा सकता है। इसके अंदर क्या होगा साथियों की जो एंटीबायोटिक एंटीबायोटिक दवाइयां होती हैं जिनका दुरुपयोग किया जाता है उसको रोकने के लिए इस अभियान की शुरुआत है जो की गई है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की चौपनवीं वार्षिक बैठक का आयोजन है कहाँ किया जा रहा है? तो आंसर है साथियों स्विट्जरलैंड के दावोस में। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की चौपनवीं वार्षिक बैठक का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो आंसर रहेगा साथियों स्विट्जरलैंड के दावोस में इसका आयोजन किया गया। कब से कब किया गया? तो आंसर रहेगा पंद्रह से उन्नीस, पंद्रह से उन्नीस जनवरी को साथियों इसका आयोजन किया गया था और इसकी थीम थी रीबिल्डिंग ट्रस्ट। इसमें भारत की ओर से स्मृति ईरानी, अश्विनी वैष्णव, हरदीप सिंह हैं जो केंद्रीय मंत्री हैं, उन्होंने भाग लिया था। और उनके साथ साथियों तीन राज्यों के जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने भी भाग लिया था, जिसके अंदर हैं महाराष्ट्र के एकनाथ शिंदे, तेलंगाना के रेवंत रेड्डी व कर्नाटक के सिद्धारमैया हैं, उन्होंने भाग लिया था। किस टाइगर रिजर्व को डार्क स्काई पार्क के रूप में साथियों मान्यता दी गई है? तो आंसर रहेगा पेंच टाइगर रिजर्व। किस टाइगर रिजर्व को डार्क स्काई पार्क के रूप में मान्यता दी गई है? तो इसका आंसर रहने वाला है पेंच टाइगर रिजर्व को मान्यता है जो साथियों दी गई है, ये अपने को याद रखना है। भारत का प्रथम टाइगर रिजर्व है जिसको डार्क स्काई पार्क की मान्यता दी गई है। यह महाराष्ट्र व मध्य प्रदेश में संयुक्त रूप से फैला हुआ है, ये भी अपने को याद रखना है। ये महाराष्ट्र व मध्य प्रदेश के अंदर संयुक्त रूप से फैला हुआ है, ये अपने को याद रखना है साथियों। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि स्पेनिश सुपर कप किसने जीता है? तो आंसर रहेगा रियल मैड्रिड ने। किसने जीता है? रियल मैड्रिड ने। स्पेनिश सुपर कप किसने जीता? रियल मैड्रिड ने। बार्सिलोना को चार एक से हराकर इन्होंने खिताब अपने नाम किया, ये अपने को याद रखना है। हाल ही में किसे अंतर्राष्ट्रीय खेल व्यक्तिगत पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया? अगला क्वेश्चन है, आपसे पूछा गया है कि हाल ही के अंदर किसे अंतर्राष्ट्रीय खेल व्यक्तिगत पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया? तो आंसर रहेगा जियानी इन्फेंटिनो को। जियानी इन्फेंटिनो को साथियों सम्मानित किया गया। ये कौन है? तो साथियों ये फीफा के अध्यक्ष हैं, ये अपने को याद रखना है। ये कौन है? फीफा के अध्यक्ष हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में जासूसी उपग्रह ऑप्टिकल आठ का सफल प्रेक्षण किसने किया है? ये इंपॉर्टेंट है, रहने वाला है। आपसे पूछा है कि जासूसी उपग्रह है साथियों ऑप्टिकल आठ है, उसका सफल प्रेक्षण किस देश के द्वारा किया गया? तो आंसर रहेगा साथियों जापान के द्वारा किया गया। किस देश के द्वारा किया गया? जापान के द्वारा इसका किया गया है सफल परीक्षण। इसको H I I A rocket से लॉन्च किया गया। इस रॉकेट का निर्माण साथियों किसके द्वारा किया गया?
मित्सुबिशी हेवी इंडस्ट्रीज ने इसको बनाया है, ये अपने को याद रखना है। यानी इसका निर्माण किसने किया है? मित्सुबिशी हेवी इंडस्ट्रीज ने इसको बनाया है, ये अपने को याद रखना है। FIFA football of the year 2023 किसे चुना गया है? लियोनेल मेसी को चुना गया है। किसको चुना गया है साथियों? लियोनेल मेसी अर्जेंटीना के हैं। इनको साथियों पुरुष के अंदर कौन सा पुरस्कार FIFA football of the year 2023 के रूप में चुना गया है। महिलाओं में यह खिताब साथियों स्पेन की आइताना बोनमती को दिया गया है। ये इंपॉर्टेंट है, रहने वाला है। पूछेगा आपको महिला वाला, पूछेगा आपको महिला वाला, स्पेन की आइताना बोनमती को दिया गया है, ये अपने को याद रखना है साथियों। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि मिस अमेरिका 2024 का खिताब किसने जीता? तो आंसर रहेगा मेडिसिन मोर्स है, इन्होंने जीता है। ये साथियों अमेरिका के अंदर है, एयरफोर्स में पायलट है और इनकी उम्र है जो मात्र 22 वर्ष है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि ग्लोबल फायर पावर द्वारा जारी मिलिट्री स्ट्रेंथ रैंकिंग 2024 में भारत किस स्थान पर है? तो साथियों भारत चौथे स्थान पर है, प्रथम स्थान पर अमेरिका है, दूसरे स्थान पर रूस है और तीसरे स्थान पर साथियों चीन है, चौथे स्थान पर भारत है। और 2023 के अंदर यही सेम थी रेटिंग साथियों, ये अभी जो 2024 की आई है सेम यही साथियों 2023 की रैंकिंग थी। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि पुस्तक Gandhi a line in three campaigns पुस्तक के लेखक कौन है जिसको हाल ही में लॉन्च किया गया है? आपसे पूछा है कि पुस्तक Gandhi a life in three campaigns पुस्तक के लेखक कौन है जिसको हाल ही के अंदर लॉन्च किया गया है? एम जे अकबर है। ये इंपॉर्टेंट है, रहने वाला है। कौन है? एम जे अकबर है साथियों। इसकी जो प्रस्तावना है वो के नटवर सिंह के द्वारा लिखी गई है। इसमें गांधी जी के असहयोग आंदोलन, नमक सत्याग्रह और भारत छोड़ो आंदोलन पर इसके अंदर साथियों प्रकाश है जो डाला गया है, ये भी अपने को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि नीति आयोग की रिपोर्ट के अनुसार 2013 से 14 से लेकर 2022-23 नौ वर्ष के दौरान कितने लोग हैं जो बहुआयामी गरीबी से बाहर आए हैं? तो चौबीस पॉइंट बयासी करोड़ लोग साथियों गरीबी से बाहर आए हैं। और गरीबी कम करने में साथियों सबसे अग्रणी है, अगर आपसे राज्य पूछे और यही पूछेगा, इसको इंपॉर्टेंट है कर लेना, तो आंसर रहेगा उत्तर प्रदेश है साथियों सबसे ज्यादा गरीबी कम करने में अग्रणीय राज्य बना हुआ है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि निपाह वायरस की पहली वैक्सीन किसके द्वारा विकसित की जा रही है? तो आंसर रहेगा यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड यूके के द्वारा। ये इंपॉर्टेंट है रहने वाला है कि निपाह वायरस की पहली वैक्सीन किसके द्वारा विकसित की जा रही है? यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड यूके के द्वारा विकसित की जा रही है। इसका नाम चैड ओ एक्स वन या निपा बी के नाम से इसको साथियों जाना जाएगा। अगले क्वेश्चन पर बात करें, भारतीय नौसेना ने किसके साथ अयोध्या अभ्यास का आयोजन किया है? तो साथियों थाईलैंड के साथ। मोस्ट इंपोर्टेंट है, कर लेना इसे। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है कि भारतीय नौसेना ने किसके साथ अयोध्या अभ्यास का आयोजन किया है? तो आंसर रहेगा थाईलैंड के साथ किया है। साथियों इंपॉर्टेंट इसलिए है कि इसका जो आयोजन हुआ है वो प्रथम बार हुआ है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में M S C I emerging markets index में भारत कौन से स्थान पर है? तो साथियों भारत दूसरे स्थान पर है। M S C I emerging markets index में भारत कौन से स्थान पर है? तो साथियों भारत दूसरे स्थान के अंदर है, ये अपने को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है कि असम राज्य के सर्वोच्च सम्मान असम वैभव से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो आंसर रहेगा साथियों रंजन गोगोई को। किसको सम्मानित किया जाएगा? तो रंजन गोगोई को सम्मानित किया जाएगा। ये साथियों भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश हैं और राज्यसभा के सांसद भी हैं रंजन गोगोई, इनको सम्मानित किया जाएगा। इसके अलावा एथलेटिक्स हिमा दास को साथियों सौरव सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। ये भी इंपॉर्टेंट है, रहने वाला है, आपसे पूछा जा सकता है साथियों। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि भारत का पहला केंद्र वित्त पोषित गाय अभ्यारण्य कहाँ बनाया जा रहा है? आपसे पूछा है कि भारत का पहला केंद्र वित्त पोषित गाय अभ्यारण्य कहाँ बनाया जा रहा है? तो आंसर रहेगा मुजफ्फरनगर के अंदर। कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो आंसर रहेगा मुजफ्फरनगर के अंदर साथियों बनाया जा रहा है। उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर जिले के पूर्व कांजी ब्लॉक के अंतर्गत साथियों तुगल कपूर का मेहरा गांव है, उसके अंदर राष्ट्रीय गोकुल मिशन के तहत इसको बनाया जा रहा है। इस पर करीब चौसठ करोड़ रुपए का निवेश होगा। कितने का बजट आएगा इस पर? चौसठ करोड़ रुपए का है जो बजट इसके लिए घोषित किया गया है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि नौवां भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 का आयोजन कहाँ शुरू हुआ है? तो आंसर रहेगा फरीदाबाद हरियाणा के अंदर। नौवां भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 का आयोजन कहाँ शुरू हुआ है? तो आंसर रहेगा फरीदाबाद हरियाणा के अंदर साथियों इसका शुरू हुआ है। 17 से 20 जनवरी तक इसका आयोजन किया जाएगा। इसमें 22 देश भाग ले रहे हैं। इसकी थीम थी अमृत काल में विज्ञान प्रौद्योगिक सार्वजनिक आउटरीच। ये इंपॉर्टेंट है कि इसकी थीम क्या थी, तो इसकी थीम थी अमृत काल में विज्ञान प्रौद्योगिक सार्वजनिक आउटरीच है जो इसकी थीम थी, ये अपने को याद रखना है।
अगला क्वेश्चन है कि भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी कौन बने हैं? तो रमेश बाबू रमेश बाबू प्रज्ञानंद बने हैं। आपसे पूछा है कि भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी कौन बने हैं? तो आंसर रहेगा रमेश बाबू प्रज्ञानंद हैं जो बने हैं साथियों। चेन्नई के रमेश बाबू ने चीन के विश्व चैंपियन डी लेरेन को हराकर यह भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी बन गए हैं। ये अपने लिए इंपॉर्टेंट है। किसको हराकर साथियों? चीन के विश्व चैंपियन है डी लिरेन, इनको हराकर ये है जो भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी बन गए हैं। भारतीय सेना ने कौन सा end to end encrypt mobile ecosystem विकसित किया है? तो आंसर रहेगा संभव। भारतीय सेना ने कौन सा end to end encrypted mobile ecosystem विकसित किया है? तो आंसर रहेगा संभव को विकसित किया है। इसको 15 फरवरी को लॉन्च किया गया था। Secure army mobile Bharat version है, ये इसका फुल नेम है, ये अपने को थोड़ा याद रखना है, पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि जम्मू कश्मीर के झेलम स्टेडियम का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? जम्मू कश्मीर के झेलम स्टेडियम का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो आंसर रहेगा जनरल विपिन रावत स्टेडियम। जम्मू कश्मीर के झेलम स्टेडियम का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो आंसर रहेगा जनरल विपिन रावत स्टेडियम कर दिया गया। ये भारत के पहले सीडीएस थे, ये भारत के पहले सीडीएस थे, ये अपने को याद रखना है साथियों। राष्ट्रीय स्टार्टअप पुरस्कार 2022 के तहत एक करोड़ से अधिक जनसंख्या वाले राज्यों में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य कौन सा था? ये मोस्ट इंपोर्टेंट है क्वेश्चन है। राष्ट्रीय स्टार्टअप पुरस्कार 2022 के तहत एक करोड़ से अधिक जनसंख्या वाले राज्यों में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य कौन सा बना है? तो आंसर रहेगा गुजरात बना है साथियों। एक करोड़ से कम जनसंख्या वाले राज्यों में हिमाचल प्रदेश है जो सर्वश्रेष्ठ राज्य बना था, ये भी अपने को याद रखना है। एक करोड़ से अधिक और एक करोड़ से कम दोनों वाले इंपॉर्टेंट हैं। अगला क्वेश्चन पूछा है कि आईसीसी अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप 2024 का आयोजन कहां पर हो रहा है? तो साउथ अफ्रीका के अंदर साथियों इसका आयोजन हो रहा है उन्नीस जनवरी से 11 फरवरी तक। उन्नीस जनवरी से लेकर 11 फरवरी तक इसका आयोजन किया जा रहा है। उन्नीस जनवरी से लेकर 11 फरवरी तक इसका आयोजन किया जा रहा है। 16 टीमें इसके अंदर भाग ले रही हैं और भारतीय टीम की कप्तानी उदय सहारन कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि सू रेडफर्न आईसीसी की पहली महिला न्यूट्रल अंपायर बनी है, इनका संबंध किस देश से है? तो आंसर रहेगा इंग्लैंड से है। सू रेडफर्न आईसीसी की पहली महिला न्यूट्रल अंपायर बनी है, इनका संबंध किस देश से है? तो आंसर रहेगा इंग्लैंड से इनका साथियों संबंध है। ये साथियों जो ऑस्ट्रेलिया व दक्षिणी अफ्रीका के खिलाफ महिलाओं की जो सीरीज होगी उसमें ये अपनी भूमिका में नजर आएंगी। किस देश की कंपनी ने परमाणु बैटरी बनाई है? तो आंसर रहेगा साथियों चीन की कंपनी ने। आपसे पूछा है कि किस देश की कंपनी ने परमाणु बैटरी बनाई है, तो आंसर रहेगा चीन की कंपनी है बीटा वोल्ट ने एक परमाणु बैटरी बनाई है जिसको सिंगल चार्ज में 50 साल तक चलाया जा सकता है, यानी एक बार चार्ज करने के बाद उसको 50 साल तक चार्ज करने की आवश्यकता नहीं है साथियों। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि विंग्स इंडिया 2024 में एशिया की सबसे बड़ी नागरिक उड्डयन प्रदर्शनी कहां प्रारंभ हुई है? तो आंसर रहेगा हैदराबाद में। विंग्स इंडिया 2024 एशिया की सबसे बड़ी नागरिक उड्डयन प्रदर्शनी कहां प्रारंभ हुई है? तो आंसर रहेगा हैदराबाद के अंदर। बेगम पेट एयरपोर्ट पर इसका आयोजन किया जा रहा है। 18 से 21 जनवरी तक इसका आयोजन किया जाएगा और इसकी थीम है अमृतकाल में भारत का विश्व से जुड़ाव। ये इंपॉर्टेंट है, इसकी थीम क्या है? अमृतकाल में भारत का विश्व से जुड़ाव इसकी थीम है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि बाजार पूंजीकरण के अनुसार भारत की सबसे मूल्यवान सरकारी कंपनी कौन सी बनी है? तो आंसर रहेगा एलआईसी। बाजार पूंजीकरण के अनुसार भारत की सबसे मूल्यवान कंपनी कौन सी बन गई साथियों? एलआईसी बन गई है और एसबीआई है जो दूसरे स्थान पर पहुंच गई है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि गुट निरपेक्ष आंदोलन का उन्नीसवां शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो आंसर रहेगा युगांडा में। कहां पर आयोजित हुआ? तो आंसर रहेगा युगांडा में साथियों। अपने गुट निरपेक्ष आंदोलन का उन्नीसवां शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ, इसमें एस जयशंकर भाग ले रहे हैं जो भारत के विदेश मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन है, महतारी वंदना योजना किस राज्य में शुरू की गई है? तो आंसर रहेगा छत्तीसगढ़ के अंदर। महतारी वंदना योजना किस राज्य में शुरू की गई है? तो आंसर रहेगा छत्तीसगढ़ के अंदर इसकी शुरुआत की गई है। इसमें महिला लाभार्थी को प्रत्येक माह हजार रुपये दिए जाएंगे। इसमें महिला लाभार्थी के परिवार की जो आय है वो ढाई लाख से कम होनी चाहिए, साथ ही महिला विवाहित होनी चाहिए और छत्तीसगढ़ की निवासी होनी चाहिए। ये इसके अंदर साथियों कुछ शर्तें थी। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि मुख्यमंत्री महिला उद्यमिता अभियान किसने प्रारंभ किया है? आंसर रहेगा असम के द्वारा। किसके द्वारा प्रारंभ किया गया है? तो असम के द्वारा साथियों महिला मुख्यमंत्री महिला उद्यमिता अभियान है जो प्रारंभ किया गया है। इसके अंदर साथियों महिलाओं को कौशल की शिक्षा देकर उनकी आय है जो साल की एक लाख रुपए तक करना प्रमुख उद्देश्य रहने वाला है। ऑस्ट्रेलियाई ओपन टेनिस टूर्नामेंट में शीर्ष वरीयता प्राप्त खिलाड़ी को हराने वाले दूसरे भारतीय खिलाड़ी कौन बने? तो आंसर है साथियों सुमित नागल बने हैं। ये हरियाणा के हैं, इनकी रैंक एक सौ सैंतीस है। इन्होंने साथियों सत्ताईसवीं वरीयता प्राप्त कजाकिस्तान के अलेक्जेंडर बुबलिक को हराया था। इन्होंने सत्ताईसवीं वरीयता प्राप्त जो अलेक्जेंडर बुबलिक हैं उनको साथियों हराया था।
तो साथियों, इस सेशन के अंदर मैंने आपके साथ जो Weekly Current Affairs का सेशन था इंडिया का 14 से लेकर 20 दिसंबर तक जितने ही महत्वपूर्ण प्रश्न बन रहे थे साथियों वो शेयर कर दिए हैं। सेशन आपको पसंद आया है तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक व सब्सक्राइब कीजिएगा। डेली साथियों Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर सुबह छः बजे आपको India Current Affairs मिलता है और साढ़े छः बजे मिलता है राजस्थान करंट अफेयर्स। तो जुड़े रहिएगा और अपने दोस्तों में विषय जरूर शेयर कीजिएगा साथियों।